Hello friends, welcome to Java tutorial series. Dear friends, आज के लेक्चर में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे फाइंड कर सकते हैं कि आपके सिस्टम के अकॉर्डिंग जावा virtual machine के लिए कितने processors अवेलेबल हैं। इस टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं आज के इस लेक्चर में। लास्ट मोमेंट तक इस लेक्चर को वॉच करें, डेफिनेटली आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता चल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत आसान है। सबसे पहले आपको Runtime नेम की क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है। इसके लिए आपको Runtime नेम की क्लास से गेट Runtime नेम की मेथड को कॉल करना है। इससे आपको Runtime नेम की क्लास का ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। इसके बाद इसको आपको एक रेफरेंस में असाइन कर देना। जैसे कि मैंने यहाँ पर Runtime नेम की क्लास को आर रेफरेंस में असाइन किया है, आपको भी इसी तरीके से असाइन कर लेना है। इसके बाद इस रेफरेंस से आपको कॉल करना है एक मेथड को जिसका नेम है available processors और प्रिंट करवा देना है। जैसे ही आप इसे कॉल करके प्रिंट करवाते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि जावा virtual machine के लिए आपके सिस्टम में कितने processors अवेलेबल हैं। रन करके चेक करते हैं और बेटर तरीके से समझ में आएगा। राइट क्लिक किया, रन फाइल के ऊपर क्लिक किया और इसे हम रन कर रहे हैं। और रन होने के बाद आपको ये यहाँ पर बता देगा कि आपके सिस्टम में फोर processors अवेलेबल हैं जावा virtual machine के लिए। तो डियर फ्रेंड्स, I hope कि आज का लेक्चर आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।